देवास के खातेगाओं क्रशी मंडी में उपज निलामी नहीं होने से नाराज किसानों ने मंडी परिसर के बहार इंदोर बैतुल नेशनल हाइवे पर चक्का जाम कर दिया करीब एक घंटे तक जाम के स्थिती बनी रही पुलिस और मंडी अधिकारियों की समझाईश के बाद किसानों ने जाम खत्म किया खातेगाउं क्रिशी उपज मंडी में तुलावटी हम्माल और व्यपारियों के बीच सामंजस नहीं होने से किसान परिशान हैं बीते दिनों हम्मालों और तुलावटीयों के पारिश्रमिक दर में व्रध्धी को लेकर बैठक हुई थी जिसमें नियम अनुसार पारिश्रमिक दर में 10% व्रध्धी करने का निन लिया गया लेकिन हम्मालों और तुलावटियों ने कुछ कारियों में पारिश्रमिक दर अधिक बढ़ाने की मांगी थी जिस पर सहमती नहीं बनी इसके बाद हम्माल तुलावटी हरताल पर चरे गए जिसके चलते किसानों की उपज नहीं बिक पाई नाराज किसानों ने हाइवे पर जाम लगा दिया मौके पर पहुचे प्रशाष्टिक अधिकारियों की समझाईश के बाद जाम खत्म हुआ अधिकारियों ने हम्माल तुलावटियों और व्यापारियों के बीच सामन जस से बनाने की कोशिश की लेकिन काम्याबी नहीं मिली ब्यापपारी और हमाल दूलावटियों के कारण जो आज ब्यापपारियों की कल जो बिटिंग होई थी उसके अंदर दस परसेंट जो हमाली बढ़ा नी थी तो उस पर एगरी भी हो गए थे लेकिन कुछ इस्व था हमाल होगा कि उनको धेर कटने के लिए पेसा चाहिए दा तो उनकी बात नी बनी तो उन्हों एक लेटर दे दिया तो शाम को दिया हूं तो यह मंडी बंद करने का उन्हों चोई घंटे पेले कोई भी देना चाहिए इसके कारण कि हमारे किसान जो है वो रात को मंडी में आगा उनको सुचना नहीं भी लिए और वो अब सुबे से लेकिन लेकर लेकिन अब जो पर यह यह अब नहीं तक निभी किए आप तेसी आई साब आये हैं हमने साव से सुबे से चर्चा कर रहे हैं लेकिन वह यहां पर मोंके पर अभी तक निया है अब दो आज तो आज तो लिया जाए ताकि हमारा जो किसान कल से जो परिसान है वो अब आपके ट्राले लेके गहां आप आप देख रहे हैं डखल न्यूज